Hello viewers, welcome to my channel StUdY MeNToR। आज हम करने जा रहे हैं INDIA STATICS GK का पार्ट 11। इससे पहले हम INDIA STATICS GK के 10 पार्ट कर चुके हैं, जिसमें हमने इंडिया के ब्रीफ के बारे में, national symbols, current who's who's जिसमें cabinet minister, current prime minister, president, vice president, army chief of India, RBI governor, इससे रिलेटेड जो INDIA STATICS में करंट हुज हू हैं वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। विद ट्रिक्स हमने वो सब कुछ किया है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, ठीक है। उसके बाद हमने अवार्ड्स करे हैं स्पोर्ट्स से related, civilian award, military gallantry award, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए। लिटरेरी अवार्ड काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं जो एग्ज़ाम में मोस्टली पूछे ही जाते हैं। अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है, चाहे करंट में हो, करंट हो या उनके ब्रीफ के बारे में पूछा गया हो, ठीक है, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपने मेरी वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ उनको भी देख लीजिए, क्योंकि वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। उसके बाद हमने वर्ल्ड हेरिटेज साइट करी है, ठीक है, वो UNESCO से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। किस साइट को कब वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनाया गया, कहाँ पर वो, उसकी लोकेशन कहाँ पर है, ठीक है, ये इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं सिर्फ आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बता रही हूँ, जिससे रिलेटेड ट्रिक्स हैं तो वो भी आपको बता रही हूँ ताकि आपको साथ ही साथ याद हो जाए, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इससे रिलेटेड और भी वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज हम करने जा रहे हैं first in India, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है स्टैटिक से रिलेटेड, जो कि हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो रेलवे का हो, बैंकिंग का हो, पंजाब का competitive exam हो, किसी भी एग्ज़ाम से रिलेटेड जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो इस इसमें से ज़रूर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं INDIA STATICS GK से रिलेटेड, ठीक है। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। इसमें हम first in India पहले Male करेंगे, then female करेंगे, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। अब हम करने जा रहे हैं स्टार्ट, ठीक है। सबसे पहले है हमारे पास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। First governor of Bengal, last governor of Bengal, first governor general of Bengal, last governor general of Bengal, first governor general of India, इस तरह से रिलेटेड काफ़ी एग्जाम में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और इनका ईयर भी कई बार पूछ लिया जाता है, ईयर इतना नहीं पूछा जाता, लेकिन जो पीसीएस आईएएस लेवल के एग्ज़ाम होते हैं उनमें इनके ईयर भी पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो प्लीज़ इसको ध्यान से देखिएगा। और मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता रही हूँ, आप कॉपी पे इन सबको नोट कर लीजिएगा, ताकि अगर आपको रिवीजन आप करो तो आपके पास एक इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको इकट्ठे मिल जाएं। तो प्लीज़ इन सबको नोट कर लीजिए, क्योंकि एक दो बार आप लिखोगे आपको साथ ही साथ ही याद हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारे पास first governor of Bengal, very very important. First governor of Bengal is Lord Clive. First governor of Bengal is Lord Clive. कब से? 1757 to 60, 1760। First governor of Bengal Lord Clive, कब से? 1757 to 60। Very very important, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Last governor of Bengal that is Warren Hasting. Last governor of Bengal Warren Hasting, इनका ईयर क्या है? 1772 टू 74, ठीक है। Last first governor Lord Clive, last governor of Bengal is Warren Hasting. First बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं, ठीक है। प्लीज़ इन सबको नोट कर लीजिए, मैं आपको बार बार कह रही हूँ ताकि काम आ जाता है तो आप डायरेक्ट उस चीज़ को वहाँ से याद कर सकते हैं, ठीक है। First governor of Bengal Lord Clive, last governor of Bengal Warren Hasting. First governor general of Bengal, अब साथ में general, first governor general of Bengal that is Warren Hasting, ये 1774 टू 85। जो लास्ट गवर्नर ऑफ बंगाल है उसी को first governor general of Bengal बना दिया है, ठीक है। Last governor of Bengal Warren Hasting, first governor general of Bengal is also Warren Hasting, ठीक है। क्लियर हो गया आपको। अब, अब आगे है हमारे पास first governor general of India. First governor general of India that is Lord William Bentinck, very very important, क्योंकि वो थे first governor general of Bengal Warren Hasting, अब है first governor general of India, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस कंफ्यूज करने वाले हैं। First governor general of Bengal Warren Hasting, और इनके नाम भी एक जैसे हैं, ठीक है। तो इसका है first governor general of India that is William Bentinck, that is William Bentinck. ये है बेंटिक बी से, वो है हास्टिंग, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इनका, अ, कब है? 1833 से 1835, ठीक है। आगे है हमारे पास next question, last governor general and first viceroy of India, ठीक है। उसके बाद गवर्नर, जो पहले गवर्नर जनरल थे उसके बाद कौन वाइस राय बना दिए गए, ठीक है। तो हमारा first viceroy of India कौन था? That is Lord Canning, that is Lord Canning, very very important.
First last governor general और first viceroy of India that is Lord Canning, 1856 to 62, 1856 to 62। Please इनको आप एक कॉपी पे नोट कर लीजिए क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। हर एग्ज़ाम में, चाहे आप कौन सा भी एग्ज़ाम उठा लीजिए, चाहे पंजाब के competitive exam हैं, चाहे बैंकिंग के जो एग्ज़ाम है, I B P S clerk, I B P S P O, कोई भी एग्ज़ाम है, रेलवे के एग्ज़ाम है, किसी में भी ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चाहे वो स्टेट लेवल से रिलेटेड हो या सेंट्रल लेवल से रिलेटेड हो, INDIA STATICS GK में First in India बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। प्लीज़ इनको एक अलग नोट बना लीजिए, नोट्स बना लीजिए, इनको वहाँ पर नोट कर लीजिए, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए। अब नेक्स्ट है हमारे पास first president of Indian National Congress, very very important. ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। First president of Indian National Congress that is W C Banerjee. First president of Indian National Congress that is W C Banerjee, very very important है ये आपके लिए। इसके बाद हमारे पास है first Indian governor general of independent India. First governor general of independent India कौन है? C Rajagopalachari, very very important. ये थे last governor general of India कौन थे? Lord Canning, governor general. ये क्वेश्चन है first governor general of India that is William Bentinck. ठीक है, first governor general of India William Bentinck. But ये इसमें क्या फर्क है? First Indian governor general of independent India. Independent India में इंडिया के फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे जो इंडिया से बिलोंग करते थे? That is C Rajagopalachari. कौन थे? सी राजगोपालाचारी। क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है और इसका आंसर है सी राजगोपालाचारी। और first governor general of India that is Lord William Bentinck, very very important. ये दोनों क्वेश्चन एक दूसरे से रिलेटेड है और दोनों जब आएंगे इन दोनों में ये दोनों ऑप्शन हो सकते हैं, तो प्लीज़ इसको याद कर लिए। First governor general that is Lord William Bentinck और first Indian governor general of independent India that is C Rajagopalachari, that is C Rajagopalachari. कब बने थे ये? ट्वेंटी फर्स्ट जून 1948 से लेकर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी 1950 तक। ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारे पास first Indian to pass ICS. First Indian to pass ICS that is Surendranath Banerjee, very very important. First Indian to pass ICS Surendranath Banerjee. और first Indian ICS officer that is Satyendra Nath Tagore. ये दोनों नाम एक दूसरे एक जैसे लगते हैं, बट ये था जिसने सिर्फ पास किया था ICS exam, first Indian to pass ICS exam that is Surendranath Banerjee. और ये अलग है जो, जो फर्स्ट इंडियन आईसीएस ऑफिसर बना था, ठीक है, तो वो कौन है? Satyendra Nath Tagore. Satyendra Nath Tagore first Indian ICS officer that is Satyendra Nath Tagore. First Indian to pass ICS that is Surendranath Banerjee, ठीक है, हो गया क्लियर। नेक्स्ट है हमारे पास first governor general of India after independence. First governor general of India after independence, ठीक है, कौन है? Lord Louis Mountbatten. Lord Louis Mountbatten कब बने? 15 अगस्त 1947 to 20 June 1948। First governor general of India after independence, ठीक है। उसके बाद जो हमारे गवर्नर जनरल थे उस time, first governor general of India after independence that is Lord Louis Mountbatten. That is very very important, क्योंकि हमने लास्ट किया है first governor general of India, first Indian governor general of India, तो वो कौन थे? सी राजगोपालाचारी, ठीक है। तो first India, first governor general of India after independence that is Lord Louis Mountbatten, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये सारे क्वेश्चंस, क्योंकि कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। अगर आप इनको अलग से नोट करके 2-3 बार पढ़ोगे आपको याद हो जाएगा, समझ में आ जाएगा क्या क्या फ़र्क है, क्या क्या डिफरेंस है आपके लिए। अब नेक्स्ट है हमारे पास first Indian cosmonaut, first Indian cosmonaut to go into space, ठीक है, कौन है? Squadron leader Rakesh Sharma. Squadron leader Rakesh Sharma first Indian cosmonaut to go into space. Cosmonaut कौन थे जो स्पेस पे गए थे? First Indian that is squadron leader Rakesh Sharma. Very very important, ये क्वेश्चन एग्जाम में जो फर्स्ट हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ये किसी तरह से भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। First temporary president of constituent assembly, first temporary president of constituent assembly that is doctor Sachchidanand Sinha, that is doctor Sachchidanand Sinha. First temporary president of constituent assembly that is doctor Sachchidanand Sinha. First commander chief of free India, very very important. First commander in chief of free India that is general K M Cariappa, ठीक है, general K M Cariappa. First commander in chief of free India that is general K M, K M Cariappa.
नेक्स्ट है उसके बाद हमारे पास first Indian Nobel laureate, first Indian Nobel laureate that is Rabindranath Tagore. First Indian Nobel laureate that is Rabindranath Tagore, very very important. अब नेक्स्ट है, यहाँ पर एफ नहीं लगाया हुआ। First Indian जज of International Court of Justice, very very important. First Indian जज of the International Court of Justice doctor Nagendra Singh, doctor Nagendra Singh. First Indian जज, जज की बात हो रही है, ये चीज़ें आपको याद में रखना है। First Indian जज of Indian Court of Justice that is doctor Nagendra Singh. उसके बाद है हमारे पास first Indian to get Bharat Ratna award. हमने किया ना भारत रत्न अवार्ड कौन सा है? Highest civilian award, Bharat Ratna award that is highest civilian award. और इसका जो फर्स्ट इंडियन जिनको ये मिला है doctor S Radhakrishnan, very very important. First Indian to get Bharat Ratna award that is doctor S Radhakrishnan. First field marshal that is S F J Manekshaw. First field marshal that is general S F J Manekshaw, that is general S F J Manekshaw, very very important. First commander in chief कौन से थे? के एम करियप्पा, ठीक है। First commander in chief free India that is general K M Cariappa, हमने किया ना अभी। तो अब है first field marshal that is general S F J Manekshaw, very very. अब ये आप यहाँ से इस चीज़ को आइडिया लगा सकते हो, marshal Manekshaw, marshal Manekshaw, general S F J Manekshaw, marshal Manekshaw, ठीक है। जैसे जैसे आप इनको नोट करोगे, एक दो बार पढ़ोगे, आपके माइंड में बैठ जाएगी और हो सकता है कि बार बार पढ़ने से आपको कोई ट्रिक या कुछ और तरीके से आप इसको याद कर सको, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास the president of constituent assembly, कौन है? The president of constituent assembly that is doctor Rajendra Prasad, ठीक है। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि इससे रिलेटेड और भी इम्पोर्टेंट वीडियो मैं आप तक लेकर आती रहूँ, ठीक है। और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें, प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दें ताकि और भी जो स्टूडेंट्स competitive exam की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो इंडिया सेंट्रल लेवल की हो या स्टेट लेवल की, पंजाब के competitive exam की हो, तो प्लीज़ उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचा दें, ठीक है। शेयर ज़रूर कर दें। नेक्स्ट है हमारे पास first Indian to swim across the English Channel, very very important. First Indian to swim the across English Channel, that is Mihir Sen. कौन है? मिहिर सेन। उसके बाद है first Indian to get Jnanpith award, very very important. First Indian to get Jnanpith award G Shankar Kurup. G Shankar Kurup. First Indian to get Jnanpith award that is G Shankar Kurup, very very important. उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास first Muslim president of Indian Republic, that is also very very. जो भी ये क्वेश्चंस हैं ये सारे मैं सिर्फ आपको इम्पोर्टेंट ही करवा रही हूँ, अनइम्पोर्टेंट क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं करवा रही हूँ। तो प्लीज़ ये सारे नोट कर लीजिए और याद ज़रूर कर लीजिए, ठीक है। एक दो बार वीडियो देख लेना, नोट कर लेना, उसको भी रीड कर लेना, आपको अपने आप याद हो जाएंगे। बार बार पढ़ने से ये क्वेश्चंस याद हो जाते हैं। First Muslim president of Indian Republic that is doctor Zakir Hussain, that is doctor Zakir Hussain. First Indian to get Jnanpith award that is Shankar Kurup, very very important. First Indian to get Jnanpith award that is Shankar Kurup. First Indian to swim across the English Channel that is Mihir Sen. First president of Constituent Assembly that is doctor Rajendra Prasad. अब उसके बाद है हमारे पास first Indian to win Palk Strait Ocean swimming contest, very very important. First Indian to win Palk Strait Ocean swimming contest that is Baidyanath, that is Baidyanath. First speaker to first speaker of Lok Sabha G V Mavalankar. ये तो क्वेश्चंस पॉलिटिक्स में भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। जो आपके पॉलिटी आती है एग्ज़ाम में, कोई किसी एग्ज़ाम में पाँच या दस मार्क्स की, उसमें भी ये क्वेश्चंस पूछा जा सकता है कि first speaker of Lok Sabha that is G V Mavalankar, very very important. 1952 से 57 तक इसका ईयर भी पूछा जा सकता है। First speaker of Lok Sabha that is G V Mavalankar 1952 to 57। First person to make printing press popular in India, first person to make printing press popular in India that is James Hicky, that is James Hicky. First person to make printing press that is James Hicky, James Hicky जो कि पॉपुलर हुई थी इंडिया में, that is James Hicky. And आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है first education minister of independence India that is Maulana Abul Kalam Azad. Maulana Abul Kalam Azad. First education minister of independence India that is Maulana Abul Kalam Azad. Very very important. ये हमारे first in India Male ख़त्म नहीं हुए हैं, अभी और हैं, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। ये आपको इसलिए मैं कम करवा रही हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाएं। बस इतने ही करें, एक दो बार पढ़ेंगे सुनेंगे, आपको ये सारा याद हो जाएगा। ठीक है, तो कल हम इसके साथ और वीडियो लेकर आऊँगी मैं आपके लिए जो first in India Male से रिलेटेड होगी, और नेक्स्ट इससे क्वेश्चंस होंगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो प्लीज़ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि जो और वीडियोस आएँ इससे रिलेटेड या और जो हम सब्जेक्ट कर रहे हैं उनसे रिलेटेड, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। Thank you.